Study daily current affair की सीरीज में आप सभी का पुनः स्वागत है। आज है 19 जून 2020। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हर रोज की तरह हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर्स के बारे में। आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर्स से। पहला प्रश्न है, सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण रंगरीक में हवाई पट्टी का निर्माण कहां पर किया जाना प्रस्तावित है? तो इस जगह का नाम है स्पीति। और आपको ज्ञात होगा हमारे हिमाचल प्रदेश के किन्नौर तथा लाहौल स्पीति की सीमाएं चीन के बॉर्डर के साथ में लग रही लगती है और वर्तमान में भारत और चीन के बीच में संबंधों में थोड़ा सा सीमाओं पर गतिरोध देखने को मिल रहा है। तो जो कृषि मंत्री है जिनका संबंध इस क्षेत्रों से इन क्षेत्रों से रहता है, उनने भी डिमांड की है कि काफ़ी देरी हो चुकी रंगरिक हवाई पट्टी को बनने के लिए, तो अब सरकार को शीघ्र ही इसका निर्माण करना चाहिए। तो याद रखिएगा आप इस पूरे के पूरे फैक्ट्स को। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण सोलन जिला में मनाए जाने वाले किस राज्य स्तरीय मेले को स्थगित किया गया? तो इस मेले का नाम है सुलिनी मेला। सुलिनी माता के नाम पर ही सोलन जिले का नामकरण हुआ था। और आपको ज्ञात होगा सोलन जिला हिमाचल प्रदेश की जीडीपी में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है। और यहीं पर हमारे जितने भी इंडस्ट्रीज़ है, बड़ी बड़ी जो औद्योगिक क्षेत्र है, बद्दी हो गया, बरोटीवाला हो गया, वो इसी क्षेत्र में सारे के सारे जितने भी इंडस्ट्रीज सेक्टर है बने हुए हैं, जो कि एशिया में जैसे हम दवाई सेक्टर की, फार्मा सेक्टर की ही बात करें तो काफ़ी बड़े क्षेत्र में आपूर्ति इस जिले के द्वारा की जाती है। तो याद रखिएगा ये सारे फैक्ट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। भारत तथा चीन के बीच में निर्धारित मैकमोहन रेखा का निर्धारण वर्ष उन्नीस सौ तेरह चौदह में कहाँ पर हुआ था? मई की जगह पे मई कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए मैकमोहन रेखा पहले तो याद रखिएगा ये रेखा किन दो देशों के बीच में है? भारत और चीन के बीच में। इसका जो निर्धारण हुआ था वर्ष उन्नीस सौ तेरह चौदह में हुआ था। कहाँ पे समझौता हुआ था तो ये आपने याद रखना है, ये शिमला में ये समझौता हुआ था। शिमला उस समय ब्रिटिश साम्राज्य की राजधानी हुआ करता था। याद रखिएगा सम्मेलन के मुख्य वार्ताकार तत्कालीन भारतीय साम्राज्य में ब्रिटेन के विदेश सचिव सर हेनरी मैकमोहन थे, जिनके नाम पर रेखा को मैकमोहन रेखा कहा गया। इनके द्वारा इस रेखा का निर्धारण किया गया था और इस रेखा का नामकरण भी इन्हीं के नाम के ऊपर पड़ा है। वर्तमान में काफ़ी विवाद है यहाँ पे भारत और चीन के बीच में, तो ये प्रश्न आपको डेफिनेटली किसी न किसी परीक्षा में देखने को जरूर मिलेगा। कोरोना महामारी के दृष्टिगत राज्य सरकार भवन एवं अन्य सनिर्माण कार्यकार कल्याण बोर्ड के माध्यम से प्रदेश में पंजीकृत कितने कामगारों को जून महीने में दो हज़ार रुपये अतिरिक्त सहायता उपलब्ध करवाएगी? तो एक दशमलव सैंतीस लाख कामगार इसके अंतर्गत आएंगे। ध्यान रखिएगा ऐसे कामगारों को ही सहायता दी जाएगी जो कि हिमाचल प्रदेश सरकार में पंजीकृत है। तो ये देखिए अभी आपको ज्ञात है कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी बड़ा एक वर्ग बेरोजगार भी हो गया, श्रमिक भी जो कि हर रोज़ कमाई करते थे शाम को खाते थे, तो उनके ऊपर भी काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ा है। तो हिमाचल प्रदेश सरकार ये एक अच्छी पहल यहाँ पे दिख रही है। आगे डिस्कशन करेंगे national and world current affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने क्रिकेट मैच में फिक्सिंग को कानून अपराध का दर्जा बनाने की मंजूरी दे दी है? तो इस देश का नाम है पाकिस्तान। केंद्र सरकार ने किस नाम से health care supply chain portal launch किया है? इसे नाम दिया गया है आरोग्य पथ। स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं, आप हमारी इस वेबसाइट पे जाइएगा Elite Study को डॉट इन पे, काफ़ी उत्कृष्ट अध्ययन सामग्री इस वेबसाइट पे उपलब्ध है। और अभी आप एक वीडियो देखेगा, रिसेंटली हमने एक वीडियो अपलोड किया जिसमें हिमाचल प्रदेश सबऑर्डिनेट हमीरपुर की तरफ से एक एडवर्टीजमेंट निकाली गई है। विभिन्न तरह की कैटेगरीज के लिए बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। और जिस कैटेगरी से आप, आप उसमें जिस जॉब की कैटेगरी में आपने आपकी क्वालिफिकेशन आती है जरूर उसे भरिएगा। अच्छी खबर है, महिलाओं की वहाँ पर किसी तरह की कोई भी फीस नहीं लगेगी। किस आईआईटी संस्थान के शोधकर्ताओं ने सार्वजनिक स्थानों पर सामाजिक दूरियों की निगरानी हेतु एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित साइबर फिजिकल प्रणाली विकसित की है? इस प्रणाली को विकसित किया गया है आईआईटी खड़गपुर। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने पहली बार किस महिला को स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है? तो उनका नाम है कैथी न्यूडर्स। अगला प्रश्न है, भारत के किस शहर के रेलवे स्टेशन ने रोबोट कैप्टन अर्जुन लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर होगा पुणे रेलवे स्टेशन। और इस तरह के प्रश्न बहुत ज़्यादा हमें कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलते हैं। कोई नवीन काम होता है या इस तरह की कोई एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से कोई टेक्नोलॉजी हमारे यहाँ पे किसी सेक्टर में यूज़ होती है तो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण बन जाती है। इंटैक के मुताबिक उड़ीसा की महानदी में कितने वर्ष पुराना 60 फीट का डूबा हुआ मंदिर मिला है? तो इसका सही उत्तर होगा 500 साल। देखिए, अभी आपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की परीक्षा दी होगी या उसका प्रश्न पत्र पढ़ा होगा, तो इसी तरह के प्रश्न वहाँ पे पूछे गए थे। और ऐसे इससे पहले कि हम बात करें डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के एग्जाम से पहले की बात करें तो इस तरह के प्रश्न नायब तहसीलदार की परीक्षा में पूछे जाने की परंपरा हिमाचल प्रदेश में बनी हुई थी। भारत को यूएनए सुरक्षा परिषद में कब से अस्थायी सदस्यता दी जाएगी? तो इसका सही उत्तर है वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस बीस इक्कीस में भारत यूएनओ सिक्योरिटी काउंसिल का क्या बनेगा? अस्थायी मेंबर बनेगा। याद रखिएगा, पांच उसके परमानेंट मेंबर्स हैं। कमेंट सेक्शन में पांचों के नाम आपने मुझे बताने हैं। एक और बात याद रखिएगा, यूएनओ में वर्तमान में एक सौ तिरानवे देश है। भारत को आठवीं बार किस किसकी अस्थायी सदस्यता के लिए चुना गया है? तो इसका सही उत्तर होगा विश्व सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी के लिए इसे चुना गया। भारत को आठवीं बार भारत का चयन इसमें संभव हो पाया है। ग्लोबल टाइम्स किस देश का समाचार पत्र है? चीन का समाचार पत्र है। काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। जो चीन का राजनीतिक दल, वहाँ की जो प्रमुख पार्टी है, उसका इसे मुख्य पत्र भी कहा जाता है। तो जितनी भी इस खबर समाचार पत्र इनके माध्यम से बाहर ही आते हैं, वहाँ पे चाइना में आपको पता है डेमोक्रेसी तो नहीं है। तो अभी हाल ही में जो भारत और चीन की सेना में गतिरोध देखने को मिला है, तो उसके काफ़ी ज़्यादा समाचार यहीं से लिए गए। विभिन्न तरह के न्यूज़ के जितने भी सोर्सेज रहते हैं तो यहीं से हमें जानकारी प्राप्त होती है। तो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। याद रखिएगा, ग्लोबल टाइम्स किस देश का समाचार पत्र है? चीन का है।
अब स्टूडेंट्स आपको एक ऐसी किताब से रूबरू करवा दें जिसकी कई वर्षों से हिमाचल प्रदेश में आवश्यकता थी। एक ऐसी किताब चाहिए थी हमें जो विशेष तौर पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अभ्यर्थियों के लिए ही तैयार की गई हो और ऐसे लोगों के द्वारा तैयार की गई हो जिन्होंने खुद परीक्षाएं क्वालिफाई की हो। तो हमारी टीम आप लोगों के लिए लेकर आई है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब। किताब के पहले भाग में आपको हिमाचल प्रदेश से संबंधित संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म में काफ़ी सारगर्भित अध्ययन सामग्री देखने को मिलेगी। दूसरे पार्ट में क्लर्क से लेकर एचएस तक की विभिन्न तरह की परीक्षाओं के हिमाचल प्रदेश से संबंधित प्रश्नों को सॉल्व करके डाला गया है। जब आप उनको पढ़ लेंगे तो आपको किताब का पहला पार्ट में जो अध्ययन सामग्री है उसके महत्व का आपको स्वतः ही ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, कितनी महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री है, और आपके दिमाग में एक विजन बन जाता है इस तरह की अध्ययन सामग्री से कि आने वाले समय में किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसीलिए इस किताब को कहा जा सकता है हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन। इस किताब को आप हमारी वेबसाइट Elite Study को डॉट इन से हार्ड कॉपी की फॉर्म में प्राप्त कर सकते हो। तीन से पाँच दिनों में इंडियन पोस्टल सर्विसेज के माध्यम से ये किताब आपके घर पहुंच जाएगी। इसके अलावा हमारे इस प्लेटफॉर्म में और भी बहुत ही महत्वपूर्ण संक्षिप्त नोट्स की फॉर्म में किताबें तैयार की गई है, इनका भी आप लोग लाभ उठा सकते हो। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.